Hello guys, welcome to my channel. आज हम सपना बुआ के सूट की स्टिचिंग करेंगे। सॉरी मैंने वीडियो लेट डाली है क्योंकि ना ये मेरे पास से इधर उधर हो गई थी। अब मुझे मिली तो मैंने सोचा डाल देती हूँ, मैंने मेहनत की हुई है। और ये देखें कोको पास आ जाती है। जब भी कोई कपड़ा बिछाती हूँ ना तो इसको लगता है मेरे लिए बिछाया है, भाग कर आती है ऊपर लेटने के लिए। तो इसको मैं खेल में लगाकर अब इसकी फिटिंग की मार्किंग करूँगी। मैंने ना प्लेट ऑफलाइन ही डाल ली है, फिर टाइम ख़राब होता है। तो इनकी बस्ट थी पैंतालीस इंच, उसका आधा हो गया साढ़े बाईस इंच। तो साढ़े बाईस इंच का निशान लगा लिया है, जो एक्स्ट्रा मार्जिन था वो मैंने निकाल दिया। और इनकी कमर मैंने साढ़े आठ पर लगाई है और सतारह इंच पर हिप लगाई थी। काफ़ी लंबी है ना लेडी, इसलिए मैंने थोड़ा नीचे को लगाया है। साढ़े आठ पर कमर और सतारह पर हिप का निशान लगाया है। साढ़े सोलह रेडी हो जाएगा, आधा इंच सिलाई में भी आ जाना है। और इनकी कमर है बयालीस इंच, उसका आधा हो गया इक्कीस इंच। इक्कीस इंच ले लिया है और जो एक्स्ट्रा है मार्जिन वो मैंने दोनों साइड से निकाल दिया है। और हिप है इनके अड़तालीस इंच, तो अड़तालीस का आधा हो गया चौबीस इंच। चौबीस इंच लेना है और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है दोनों साइड से निकाल दूँगी। चौबीस इंच का निशान लगा लूँगी। और जब मैं फिटिंग लगाती हूँ ना तो थोड़ा कपड़ा खींच कर फिर ही फिटिंग लगाती हूँ, सॉफ्ट सॉफ्ट नहीं छोड़ती, मतलब ढीला थोड़ा, क्योंकि लोग ना बहुत ज़्यादा फिटिंग मांगते हैं, इसलिए मैं खींच कर कपड़े को फिर ही फिटिंग लगाती हूँ। और इनको आपस में मिला देना है। पैंतालीस इंच बस्ट थी, बयालीस इंच कमर थी और अड़तालीस इंच हिप थी। इसकी कटिंग की वीडियो मैंने अपलोड की है चैनल के ऊपर, फिर भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगी। वैसे लेट हो गई है ये वीडियो मेरे से, मुझे साथ में ही डालनी चाहिए थी कटिंग की वीडियो के साथ। अब फिटिंग लग गई है, अब हमने इसके ऊपर नेक जोड़ने हैं दोनों साइड के। और ये मैंने फ्रंट का नेक लिया है स्वीट हार्ट वाला, थोड़ा सा मैंने ऊपर से कट कर दिया था क्योंकि काफ़ी बड़े हैं नेक, थोड़ा सा कट कर दिया। वो बोल रहे थे कि छोटा नेक चाहिए, आधा इंच कट कर दिया है, सात के इंच रेडी हो जाएगा। और इसको मैंने छः इंच गैप रखा है चौड़ाई नेक की, छः इंच के गैप के ऊपर लगा रही हूँ। छः इंच का निशान लगा कर ना फिर सेट करके लगा रही हूँ। तो जो ऐसे हम निशान लगाकर सेट करके लगाते हैं ना, तो जब हम सूट के ऊपर लगाएंगे तो वहाँ पर भी छः इंच ही विड्थ आएगी नेक की। तो ये मैंने इसके ऊपर एक बड़े बखी के साथ सिलाई लगा दी है। अब आधा आधा इंच कपड़ा इसके साइड से कट करके ऊपर को फोल्ड कर दूँगी मैं। आधा आधा इंच कपड़ा कट करके इसको ऊपर को फोल्ड कर दूँगी मैं बुकरम के ऊपर। और इसके सेंटर में अब निशान लगाने हैं। जैसे हम सूट के सेंटर में निशान लगाते हैं ना, ताकि सेंटर में नेक जॉइंट हो, ऐसे ही नेक के ऊपर भी लगाती हूँ। सेंटर में एक कट लगा लिया है और इसे फोल्ड करके चौक के साथ निशान लगा लूँगी। और ये क्रेप का कपड़ा है ना, क्रेप का भी नहीं है, मिक्स सा कपड़ा है, इसके ऊपर निशान इतने आ नहीं रहे थे। बिल्कुल जो पास बैठा है ना उसको देखते हैं, दूर से नहीं दिख रहे थे। और ये निशान लगाकर इसके ऊपर सिलाई लगा दी है सेंटर में मैंने।
अब धागे को कट कर देना है। अब किनारे किनारे के ऊपर सिलाई लगाएँगे, बिल्कुल बुकरम के किनारे के ऊपर। और देखिए मैं बड़ी ध्यान के साथ चेक कर कर के फिर मैं सिलाई करती हूँ ताकि मेरी ना कंप्लीट ना आ जाए, ताकि ये बात दोबारा दोबारा से मुझे ठीक ना करने पड़े। और ये बीच में से कपड़ा कट कर दिया है एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई से थोड़ा सा दूरी पर। और ये एक सिलाई लगा देनी है किनारे किनारे के ऊपर तो इससे हमारा नेक फिक्स हो जाएगा। ये देखें, आप चाहें तो प्रेस भी कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा सिलाई ही लगा देती हूँ। और ये फ्रंट का नेक हम हो गया है कंप्लीट। अब बैक साइड के लिए हमें रेप पट्टी कट करनी है। मैं अंदाजे से ही कट करती हूँ, आप चाहें तो इंची टेप से ऐसा तिरछा निशान लगाकर फिर डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन लेते हुए कट कर लें रेप पट्टी। पीछे का नेक इनका छः इंच है, मैंने कटिंग किया था, फ्रंट का इन्होंने सात इंच लिखाया था। तो ये अब बैक साइड के ऊपर रेप पट्टी लगाएँगे एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। आप चाहें तो पीछे के नेक के ऊपर भी बुकरम का बना सकते हैं, लेकिन मैं रेप पट्टी ही लगा रही हूँ। और मैंने फ्रंट के ऊपर भी ना स्वीट हार्ट नेक इसलिए बनाया है क्योंकि ये प्लेन सा सूट है एकदम, कहीं गलती से जल्दी जल्दी में ना पीछे का आगे ना पड़ जाए, इसलिए थोड़ा सा ना फ्रंट का नेक मैंने अलग से बनाया है, राउंड राउंड नहीं बनाया गोल गोल वाला। मेरे साथ कई बार ऐसा होता है कि कई लोग ना ऐसे ही उल्टा डाल के आ जाते हैं, कहते हैं ये देखिए इधर से इकट्ठा होता है इधर से। फिर मैं ध्यान से देखती हूँ, मैंने कहती हूँ ना तो आपने तो गलत डाल लिया है सूट, पीछे का पल्ला आगे कर लिया है, तो फिर वो सेट करती हैं। तो मैं भी एक बार घबरा जाती हूँ ये कैसे हो गया। और ये तीरे जोड़ रही हूँ मैं, और ये पट्टी को आगे को रखा है और बुकरम का नेक मैंने पीछे रखा है और इसके ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। एक्स्ट्रा धागे साथ साथ कट किए जाने हैं, बिल्कुल सफाई के साथ तीरा जोड़ दिया है मैंने। ये देखें, तीरे के ऊपर भी डबल सिलाई लगा देती हूँ मैं ताकि पक्का हो जाए। और फिटिंग का निशान हमने लगाया था वहाँ पर सिलाई चला देनी है अब। तो बस ये नेक बन जाए ना तो फिर लगभग मुझे लगता है कि सूट आधा बन गया है, क्योंकि बाकी सिलाइयाँ ये वाली सीधी सीधी होती हैं फिटिंग की। नेक बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, आगे का पीछे का तीरा जुड़ जाए तो फिर थोड़ा सा ना अच्छा लगता है कि अब सूट बस थोड़ा ही रह गया है। और ये देखें जहाँ पर तक फिटिंग है वहाँ तक सिलाई लेकर ना सुई को अंदर करके एक और सिलाई लगा दी है। और ये दूसरी सिलाई मैं बड़ी स्पीड के साथ लगा देती हूँ, पहली सिलाई आराम आराम से लगती है। ऐसे ही दूसरी साइड पर भी फिटिंग लगा ली है, दोनों साइड की फिटिंग हो गई है। अब हमने आर्म होल की गुलाई नापनी है, साढ़े नौ इंच आई थी, ये देखें ऐसे गुलाई नाप लेनी है, साढ़े नौ आई है। अब बाजू के फ्रंट में हमने कट करना है साढ़े नौ इंच का निशान लगाकर। और लंबाई एक बार चेक कर रही हूँ, नौ इंच चाहिए थी मुझको, और ये साढ़े नौ इंच पर निशान लगाकर गुलाई डाल देंगे, हल्की सी आधा आधा इंच की अंदाजे से ही डाल देती हूँ मैं ये थी ये वाली गुलाई।
और ये आर्म होल की काट भी हमने डाल दी है आगे की। ऐसे ही हम सूट के ऊपर भी आगे की गुलाई डालते हैं। ये वाली काट डालने से ना फिर वल नहीं पड़ते आगे की तरफ़। थोड़े बहुत तो आते हैं क्योंकि स्ट्रेचेबल नहीं होता ये कपड़ा, लेकिन काफ़ी अच्छे से आ जाता है फिटिंग, ज़्यादा बल नहीं आती। आगे की तरफ़ से मैंने फोल्ड कर लिया है, कच्चा कर लिया है। ये तरपाई के समय उधेड़ देंगे ये वाली सिलाई। दोनों बाजू को मैंने ऐसे ही फोल्ड कर लिया है और ये आडी बाजू बनी थी, मैं अब आडी ही बना देती हूँ जिसकी बनती है, मैं क्या करूँ? क्योंकि अगर हम सीधी बनाएँगे ना तो फिर जोड़ पड़ते हैं बाजू में तो फिर कस्टमर कई बार जोड़ भी नहीं पसंद करते। और इसको फोल्ड करके मोरी मैंने साढ़े छः इंच लगाई थी तो पीछे की तरफ़ तो साढ़े नौ इंच ही आएगा, जितनी हमारी आर्म होल की गुलाई है उतनी ही। और यहाँ से साढ़े छः इंच का निशान लगा देना है। वाला सूट ना वो ले गए हैं तो कंप्लीट तो नहीं आई अभी तक, <laughs> ना ही आए तो अच्छा है। और इनको आपस में इंची टेप से मिला देना है। कई बार कस्टमर आकर थोड़ा बहुत गलती निकालता है ना तो फिर मैं ठीक करके देती हूँ। तो वैसे तो मैं हमेशा यही बोलती हूँ कि यहीं पर चेक कर लो डालकर, अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो मैं सेट कर दूँगी। तो ये देखें फिटिंग लग गई है बाजू की, दूसरी बाजू के ऊपर भी ऐसे ही फिटिंग लगा देनी है। मोरी रखनी है साढ़े छः और पीछे साढ़े नौ इंच का निशान है। जो हमारी काट डाली है ना उसके ऊपर ही लगा देंगे। ये साढ़े छः पर निशान लगाया है और इंची टेप से इसको आपस में मिला देना है। बाजू उन्होंने आधी ही मांगी थी, हाफ़ ही, नौ इंच मांगी थी बाजू। और इनको आपस में मिलाकर अब सिलाई लगा देनी है। फिटिंग लग गई है, इसको सीधा कर लेंगे बाजू को और जो काट वाली साइड है ना वो आगे की तरफ़ रखनी है। ये देखिए मैंने बाजू को जैसे पकड़ा है और आगे की तरफ़ डालना है। ये देखें जहाँ पर हमने बुकरम का नेक बनाया है ना उसी साइड पर बाजू को डाल देना है अंदर को और अब सिलाई लगा देनी है गोल गोल घुमाते हुए। ये देखें दोनों फिटिंग को पकड़कर बाजू की फिटिंग और सूट की फिटिंग को नीचे को मैंने फोल्ड कर दिया है और आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा देनी है। ये देखें ये ना फिर दो तीन बार उठना पड़ता है, इसलिए मैं पहले ही प्लेट डाल लेती हूँ और फिटिंग के समय ही उठकर निशान लगा लेती हूँ तो फिर बाद में सारा काम बैठे बैठे हो जाता है। स्टैंड को भी ना फिर सेट करना पड़ता है बार बार, कभी ऊंचा कभी नीचा, तो इसलिए मैं पहले ही प्लेट डाल लेती हूँ इस सूट के सभी के, जब प्लेट वाला सूट हो तो। अगर लाइनिंग वाला सूट हो तो लाइनिंग अटैच कर लेती हूँ पहले ही। तो ये एक बाजू हमारी लग गई है, सीधा करके चेक कर लेना है, फालतू के धागे कट कर लेने हैं, दूसरी बाजू भी ऐसे ही लगा देंगे। दोनों बाजू हमारी लग गई हैं और ये नेक के अंदर से कपड़ा निकला था ना, इसी से मैं पट्टियाँ बना दूँगी, जो ब्रा को होल्ड करने के लिए हमें पट्टी चाहिए वो वाली बना दूँगी। तक होनी चाहिए ये वाली पट्टियाँ और इन दोनों को आपस में फ़ोल्ड कर देना है। ये देखें ऐसे फोल्ड कर देना है इसको और सिलाई लगा देनी है। ये देखें एक ऊपर सिलाई लगा देंगे तो इसको अंदर से कट कर लेना है। ये देखें, दो बन गई हैं। अब इसको तीरे के ऊपर जोड़ देंगे। जहाँ पर हमारा तीरा है ना, वहाँ पर अटैच कर देना है इसको। आप चाहें तो बाजू लगाते लगाते समय भी जोड़ सकते हैं, लेकिन मुझे शुरू से आदत है, मैं अलग से ही जोड़ती हूँ। ये देखें, थोड़ा अंदर को चल जाती है ना सिलाई जब बाजू लगाते हैं तो उसको भी मैं साथ में ही सेट कर लेती हूँ ताकि बिल्कुल सफाई के साथ लगे हमारे तीरे। और दूसरी साइड पर भी ऐसे ही ये पट्टी जोड़ दूँगी और दोनों पट्टियाँ लग गई हैं। अब सिर्फ कच्चा करने का काम रह गया है, नीचे का घेरा फोल्ड करना है और पीछे वाला नेक फोल्ड करना है। तो पीछे और पट्टी के ऊपर एक और सिलाई लगा देंगे। तो जब तरपाई होगी तो वो तरपाई वाली तरपाई करने के बाद ये वाली सिलाई उधेड़ देगी। तो इसके बाद में घेरा फोल्ड करना है। तो प्लीज़ वीडियो पूरी देख कर जाना, अब नहीं छोड़ना वीडियो को। तो मैं इसकी ना कटिंग की वीडियो का भी लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। दो तीन दिन पहले अपलोड की थी, मुझे याद नहीं किस दिन अपलोड की थी ये वीडियो। तो अब इसका घेरा फोल्ड करना है और मैंने ना फिरकी चेंज कर ली है क्योंकि मुझे सलवार भी सिलनी है तो मैं सोच रही हूँ सेम धागा बचा लेती हूँ, फिरकी नहीं भरनी पड़ेगी। और ये डब्बी में मैं ना फिरकियाँ ही भर के रखती हूँ, इसीलिए मेरे पास पड़ी रहती है। और इस डब्बी को ऊपर रख कर ना मैं कपड़ा कट what कर लेती हूँ ताकि उड़े ना, पंखा चल रहा होता है गर्मी के कारण। और ये घेरा फोल्ड करना है, फिरकी मैंने चेंज कर ली है। फ्रेंड का तो वो ना मुझे पौधे दिखा रही थी, उसने तो गमले में ही चीकू अनार लगा कर रखे हुए हैं, मैं तो हैरान हो गई। पौधों को जड़ें फैलाने का ना मिलता नहीं है, ज़मीन नहीं मिलती, गमलों में ही आजकल लगते हैं, जगह तो इतनी होती नहीं। और ये देखें बिल्कुल बराबर आ रहा है। अब दूसरी साइड का भी फोल्ड करूँगी घेरा और इसको ऐसे निशान लगा लेंगे। एक साइड का मैं अंदाजे से ही कर लेती हूँ और दूसरी साइड का निशान लगा कर करूँगी मैं, और दूसरी तरफ भी निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद अब पीछे का घेरा भी फोल्ड कर दूँगी। यहाँ पर मैंने वीडियो थोड़ी फास्ट की थी ताकि बस घेरा ही फोल्ड करना है ना। तो ये देखें पीछे का घेरा भी फोल्ड हो रहा है। इसके बाद में हम साइड वाले चाक फोल्ड कर देंगे। है और stitching को ज़्यादा लग जाता है, इसलिए ना बड़ी वीडियो होती है ये सिलाई की, तो कटिंग तो जल्दी हो जाती है। और ये साइड वाले चाक फोल्ड कर देने हैं, ये देखें। तो बस मैं थोड़ा छोटा छोटा कहीं ना बारीक सा ये मांगते हैं, इसलिए मैंने कम कपड़ा रखा था। यहाँ से ख़त्म करके तो सुई को अंदर को करके दूसरी साइड से भी घेरा फोल्ड कर लूँगी। तो ऊपर को लेकर आना है सभी बल निकालते हुए और अच्छे से इसको मैंने फ़ोल्ड कर दिया है। अभी फोल्ड करूँगी, पहले मैं चेक कर लेती हूँ अच्छे से भी पूरा बराबर बराबर आना चाहिए, कोई भी छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए चाक। तो कई लोग इसका बहुत ध्यान देते हैं कि चाक बिल्कुल बराबर हो। और अब सभी रंग बिरंगे धागे लगा दूँगी जितने भी फिरकी में होंगे। और सूट के साथ की जो फिरकी भरी थी वो मैंने रख ली है, वो मैं सलवार के ऊपर यूज़ करूँगी।
चाक फोल्ड कर रही हूँ और हमारी वीडियो पूरी हो चली है। ये देखें, कूल कूल कॉटन लिखा हुआ था ना, फूल फूल कॉटन है ये, कॉटन नहीं है बिल्कुल भी। तो ये देखें, दूसरी साइड का भी चाक फोल्ड हो रहा है। हमारा सूट कंप्लीट हो गया। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thanks for watching.